परिचय अंकिता, हम कोशिका सिध्धान्थ, कोशिका की संग्रचना और कार्यात्मक्षेत्रों की चर्चा पहले ही कर चुके हैं। हाँ, अब हम दो प्रकार की कोशिकाओं, पादप कोशिकाओं और जन्तु कोशिकाओं की चर्चा करेंगे। ठीक है, किन्तु हम पादप और जन्तु कोशिका, प्रोकेरियोटिक कोशिका की संग्रचना का अवलोकन तथा पादप और जन्तु कोशिका अर्थाद प्रोकेरियोटिक और युकेरियोटिक कोशिका के बीच के अंतर की भी चर्चा करेंगे। तो आओ शुरू करें। उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे कोशिका के प्रकार की पहचान करना पादप कोशिका और जन्तु कोशिका के लक्षणों को जानना पादप और जन्तु कोशिका के बीच अंतर समझना प्रोकेरियोटिक कोशिका के लक्षण जानना, प्रोकेरियोटिक कोशिका के कोशिका आवरण को समझना, प्रोकेरियोटिक कोशिका के राइबोसूम और अंतर विष्ट पिंडों के लक्षण जानना, और प्रोकेरियोटिक तथा युकेरियोटिक कोशिकाओं के बीच अंतर स कोशिका के प्रकार हमारे पास दो प्रकार की कोशिकाएं हैं पादब कोशिकाएं और जन्तू कोशिकाएं केंद्रक जिल्ली की उपस्थिती के आधार पर दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं प्रोकेरियोटिक और यूकेरियोटिक पादप कोशिका के लक्षन पादप कोशिका के सभी सजीव पदार्थ जीव द्रव्य कहलाते हैं कोशिका एक कोशिका जिल्ली या जीव द्रव जिल्ली से घिरी होती है पादप कोशिकाओं में जीव द्रव जिल्ली से घिरी कोशिका भित्ती होती है कोशिका भित्ती, सेलियोलोस की बनी और द्रिड होती है इसलिए ये पादप कोशिका को सहारा प्रदान करती है केंद्रक कोशिका का नियंत्रण केंद्र है जो कोशिका द्रव्यद्वारा घिरा होता है रजधानी पाधब कोशिका के लिए एक संग्रहन क्षित्र है जिसमें शरकरा, लवन और वनकों का बना कोशिका रज होता है पादब कोशिका में क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाता है, जिसमें क्लोरोफिल होता है ये वो इस्थान है जहां कोशिका के भीतर प्रकाश संशिलेशन होता है जन्तु कोशिका के लक्षन जन्तु कोशिका के सभी सजीव पदार्थ जीव द्रव्व कहलाते हैं कोशिका, कोशिका जिल्ली या जीव द्रव्य जिल्ली से घिरी होती है केंद्रक कोशिका का नियंत्रण केंद्र है जो कोशिका द्रव्य द्वारा घिरा होता है कोशिका द्रव्य का नब्बे प्रतिशत भाग जलका बना होता है कोशिका द्रव के भीतर अनेक अंगख होते हैं अधिकतर कोशिकी ये कतिविधिया कोशिका द्रव में होती है पादप और जन्तु कोशिकाओं के बीच अंतर पादप कोशिकाओं में जीव द्रफ जिली के बाहर कोशिका भित्ती होती है जबकि जन्तु कोशिका में कोशिका भित्ती अनुपस्थित होती है। पादब कोशिका में केंद्रक परिधिये जीव द्रवे में स्थित होता है और अन्डाकार होता है। पादब कोशिका में क्लोरोप्लास्ट उपस्थित होता है जबकि जन्तु कोशिका में क्लोरोप्लास्ट प्राया अनुपस्थित होता है। प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं के लक्षन प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं आते हैं। जीवाणों और नीले हरे शैवाल साइनो बैक्टिरिया में इस प्रकार की कोशिकाओं पाई जाती है। ऐसी कोशिकाओं में पूरी तरह से विक्सित कोशिकांग नहीं पाई जाते हैं। प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक पर केंद्रक जिल्ली नहीं होती है। जिसके कारण प्राया, किंद्रक में उपस्तित पदार्थ, कोशिका के किंद्रिय भाग में विसरित होकर कोशिका द्रव के सीधे संपर्क में आ जाते हैं। कोशिका आवरण और इसके रुपांतर के लक्षन प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में जटिल रासायनिक कोशिका आवरण होता है, जो तीन स्तरिये सनचना का बना होता है। सबसे बाहरी परत, ग्लाइको कैलिक्स, मध्धे परत, कोशिका भित्ती और सबसे भीत्री परत, जीव द्रवे छिल्ली है। क्लाइको कैलिक्स या तो धीली आच्छद रूप में होती है, जो अवंपक परत कहलाती है, या मोटी और कठोर परत के रूप में होती है, जो सम्पुटिका कहलाती है। कोशिका भित्ती कोशिका को मजबूत संदचनात्मक सहारा प्रदान करती है, जो कोशिका को भटने या निपातित होने से बजाती है। ये कोशिका को आकार भी प्रदान करती है। जीवद्रवे, जिल्ली, यूकेरियोट के जैसे ही अर्ध पारगम में होती है। हैंस क्रिस्टियन ग्राम द्वारा खोजी गई ग्राम अभिरंजन विधी के अनुसार जीवाणों को दो प्रकार में विभाजित किया जा सकता है। ग्राम धनात्मक जीवाणों में कोशिका आवरण की पैप्टी डोग लाइकेंस क्रिस्टल बैगनी अभिरंजित नहीं होती है। प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं के मीसोसोम प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में एक विशिस्ट कलामे सनचना मीसोसोम पाई जाती है। ये कोशिका में जीवद्रवे जिल्ली के फैलाव से बनती है। मीसोसोम श्वसन और स्रावी प्रक्रिया में सहयता करता है। मीसोसोम जीव द्रविजिली की सतह में वृध्धी करने में भी सहयता करता है। जिसके परिणाम स्वरूप कोशिका की एंजाईम मात्रा में भी वृध्धी हो जाती है। मीसोसोम कोशिका भित्ती के निर्माण, डिने प्रतिक्रिती और संतती कोशिकाओं के वित्रण में भी सहायता करता है। प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं के राइबोसोम के लक्षान। राइबोसोम प्रोटीन संशिलेशन के स्थल है। अनेक राइबोसोम एकल MRNA से संबद्ध होकर एक श्रिंखला बनाते हैं जिसे बहु राइबोसोम या बहु सूत्र कहते हैं। बहु सूत्र का एक राइबोसोम MRNA को प्रोटीन में बदल देता है। प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में गमन प्रोकेरियोट चलायमान या आचलायमान होते हैं जब वे चलायमान होते हैं तो उनमें कोशिका भित्ती के बाहर की तरफ कशाभिका होती हैं ये कशाभिका पतली और तंतुमे होती हैं कशाभिकाएं तीन भागों से मिलकर बनी होती हैं तन्तु, अंकुष और आधारी शरीर तन्तु कशाभिका का सबसे लंबा भाग है जो कोशिका सतह से बाहर की तरफ निकलते हैं कशाभिका एक या अनेक हो सकती है प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं की सतह पर पिल्ली यानि रोम और जालर भी पाई जाती है रोम विशेश प्रोटीन के बने होते हैं और लंबी नली का कार सनचनाए होती है जालर लगुशूक जैसे तन्तु हैं जो कोशिका के बाहर प्रवर्धित होते हैं प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं के अंतरविष्ट पिंडों के लक्षन प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में बचे हुए पदार्थ अंतरविष्ट पिंडों के रूप में कोशिका द्रव में संचित होते हैं जो कोशिका द्रव्य में स्वातंत्र रूप से पड़े रहते हैं। जबकि यूकरियोटिक कोशिकाएं दस माइक्रो मीटर से बड़ी होती हैं। जबकि यूकरियोटिक कोशिकाएं में DNA गोलाकार और बिना प्रोटीन का होता है। जबकि यूकरियोटिक कोशिकाएं में DNA रेखिये होता है और प्रोटीन से जुड़कर क्रोमेटिन बनाता है। प्रोकरियोटिक कोशिकाएं में राइबोसोम छोटे 70S होते हैं। जबकि यूकरियोटिक कोशिकाएं में राइबोसोम बड़े यानी 80S होते हैं। प्रोकरियोटिक कोशिकाएं में कोशिकी एक कंकाल नहीं होता है। जबकि यूकरियोटिक कोशिकाएं पक्षा भिकाएं या कशा भिकाएं हिला कर गती करती हैं। प्रोकेरियोटिक कोशिकाएं दुई खंडन द्वारा विभाजित होती हैं, जबकि यूकेरियोटिक कोशिकाएं अर्थ सूत्री या सूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होती हैं. क्या आप चानते हैं, केंदर काब जीनोफोर भी कहलाता है, जब प्लास्मिट जीवाडों के केंदर काब के साथ जुड़ते हैं, तो ये एपिसोम कहलाते हैं, माईको प्लास्मा में कोशिका भित्ती अनुपस्थित होती है। सहरा आंश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं। कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं, पादप कोशिका और जन्तु कोशिका। पादप कोशिकाओं में कोशिका कला के बाहर कोशिका भित्ती होती है। जिल्ली से घरे केंद्रक और कोशिकांगों की उपस्थिती या अनुपस्थिती के आधार पर कोशिकाओं और इस कारण जीवों को यूकेरियोटिक या प्रोकेरियोटिक कहा जा सकता है। एक प्रारूपिक यूकेरियोटिक कोशिका कोशिका जिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रवी की बनी होती है। जीवाडूं प्रित्वी पर प्रतेक वास स्थलों पर सर्वुफ्यापी हैं। प्रोकेरियोर्टिक कोशिकाएं प्राया एक से दस माइक्रो मीटर के बीच होती हैं, यू केरियोर्टिक कोशिकाएं विशिष्ट रूप से बड़ी होती हैं, जो प्राया दस से सौ माइक्रो मीटर के बीच होती हैं. प्रोकेरियोटिक कोशिकाएं आते हैं ऐसी कोशिकाओं में पूरी तरह से विक्सित कोशिकांग नहीं होते हैं प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में किंद्रक पर किंद्रक जिल्ली नहीं होती है जिसके कारण प्राया केंद्रक में उपस्थित, पदार्थ, कोशिका केंद्री भाग में विसरित होकर कोशिका द्रवी के सीधे संपर्क में आ जाते हैं। जीवाणों और नीले हरे शैवाल यानि साइनो बैक्टिरिया में इस प्रकार की कोशिकाएं पाही जाती हैं।